देखिए, अगर किसी पेशेंट का बार बार अगर जो है वज़न वो बढ़ के आ रहा है तो फिर उसका ड्राई वेट आप रीअसेस करेंगे। साथियों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं pre dialysis assessment of dialysis patient. Dialysis करने से पहले हम किन पैरामीटर्स को देखते हैं उनको हम क्लिनिकल एस्पेक्ट से देखेंगे। तो देखिए, उसमें हम Weight gain को देखते हैं, Blood Pressure देखते हैं, पल्स देखते हैं, टेम्परेचर है एंड रिस्पिरेटरी रेट है। तो इसमें देखिए, अगर हम Weight gain की बात करें तो Weight gain कभी भी दो dialysis के बीच में ड्राई वेट से फाइव परसेंट से ज़्यादा का इंक्रीज़ नहीं होना चाहिए। यानी एक साठ के जी का पेशेंट है, उस साठ के जी के पेशेंट का अगर हम फाइव परसेंट निकालें तो वो आएगा थ्री के जी। तो एक साठ के जी वाले पेशेंट का दो dialysis के बीच में थ्री के जी से ज़्यादा का फ्लूइड गेन नहीं होना चाहिए। अगर किसी पेशेंट का फाइव परसेंट से ज़्यादा का Weight gain अगर हो रहा है तो हो सकता है कि वो अपना फ्लूइड इंटेक उसने बढ़ा लिया हो, तो उसको हम समझाएंगे कि फ्लूइड इंटेक को आप अपने सेफ जोन में रखिए। या हो सकता है कि डाइट में वो साल्ट लेना ज़्यादा कर दिया हो, तो उसको हम समझाएंगे कि डाइट में साल्ट को कम करिए, नमक को कम कीजिए। या हो सकता है कि उसका जो यूरिन आउटपुट था, जो पहले पेशाब होता था वही कम हो गया हो, यानी कि जितना पेशाब उसको पहले होता था उतना पेशाब अब नहीं हो रहा है, पेशाब होना कम हो गया तो उसका Weight gain वो ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गया। तो उसको चेक करने के लिए आप उसको बोलेंगे कि ट्वेंटी फोर आवर्स का यूरिन आउटपुट वो कलेक्ट करें। चौबीस घंटे का पेशाब वो अपना कलेक्ट करेगा, उससे क्लियर हो जाएगा कि पहले जो उसका पेशाब होता था उतना पेशाब उसको हो रहा है कि उतना पेशाब उसको नहीं हो रहा है। देखिए, अगर किसी पेशेंट का बार बार अगर जो है वज़न वो बढ़ के आ रहा है तो फिर उसका ड्राई वेट आप रीअसेस करेंगे। वो है Blood Pressure. तो Blood Pressure वो आइडियली वन फोर्टी बाई एटी से कम होना चाहिए, लेकिन अगर किसी का वन सिक्सटी सिस्टोलिक है और नाइन्टी डायस्टोलिक है तो ये भी एक एक्सेप्टेबल रेंज है, लेकिन इतना नहीं होना चाहिए। अगर किसी पेशेंट का बीपी ग्रेजुअली बढ़ रहा है, यानी धीरे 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 बढ़ रहा है, तो फिर आपको उसका ड्राई वेट वो कम करना पड़ेगा। लेकिन अगर किसी पेशेंट का बीपी वन सिक्सटी बाई नाइन्टी से ज़्यादा लगातार बना हुआ है तो फिर आपको उसको कंसल्ट कराना होगा अपने डॉक्टर से, नेफ्रोलॉजिस्ट से या कार्डियोलॉजिस्ट से। लेकिन अगर किसी पेशेंट का बीपी पिछली dialysis से कम है, यानी पिछ-, पिछली dialysis पे बीपी ज़्यादा था, जब आज आया तो dialysis कम था, तो फिर ऐसी कंडीशन में भी आपको उसको मेडिकल एडवाइस दिलाना होगा। हो सकता है उससे कोई प्रॉब्लम हो और मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो। नेक्स्ट चीज़ जो हम चेक करते हैं वो है पल्स। तो पल्स वो sixty to hundred beats per minute को नॉर्मल होती है। तो अगर आपने मशीन के ज़रिए से किसी का पल्स वो ले लिया है, फिर भी आप उसको मैनुअली चेक करिए। मैनुअली उसको मिलाना ज़रूरी है कि मशीन से और मैनुअल दोनों बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर किसी का पल्स रेट इससे मैच नहीं कर रहा, यानी कि जो रेंज दी गई है सिक्सटी हंड्रेड के बीच की, अगर सिक्सटी से कम है या हंड्रेड से ज़्यादा है तो हो सकता है कि उसको डिहाइड्रेशन हो, हो सकता है कि उसको सेप्सिस हो, या हो सकता है उसको कार्डियक एरिथमिया हो। नेक्स्ट पैरामीटर जो हम देखते हैं वो टेम्परेचर है। टेम्परेचर नॉर्मल वो थर्टी फाइव पॉइंट एट से थर्टी सेवन सेंटीग्रेड के बीच का नॉर्मल होता है। तो जब dialysis पर पेशेंट आए तो आज का टेम्परेचर और पिछली dialysis के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस आपको देख लेना चाहिए। अगर इस रेंज से बाहर है टेम्परेचर, यानी थर्टी फाइव से कम है और थर्टी सेवन से अगर ज़्यादा है, तो हो सकता है पेशेंट को सेप्सिस हो या हो सकता है पेशेंट को हाइपोथर्मिया हो। इसके अलावा पेशेंट से आप पूछेंगे, हो सकता है उससे कोई लोकलाइज इन्फेक्शन हो, जैसे ईयर का इन्फेक्शन हो सकता है, थ्रोट का इन्फेक्शन हो सकता है, कफ हो सकता है, डायरिया हो सकती है, वोमिटिंग हो सकती है, या हो सकता है उसे यूटीआई हो सकता है। तो अगर कुछ इस तरह का हो सकता है उसको इन्फेक्शन हो तो उसके टेम्परेचर में वो आउट रेंज हो रहा है। अगर उसको स्किन में कहीं ब्रीच आ गई है, स्किन कहीं फट गई है, कट गई है या पेशाब में जलन हो रही है तो आप उसका यूरिन कल्चर करा लें, या अगर उसके स्किन में कोई प्रॉब्लम है तो स्किन का कल्चर करा लें या ब्लड कल्चर करा लें, जो भी उस टाइम इंडिकेटेड होगा वो आप कर लेंगे। नेक्स्ट है वो रिस्पिरेटरी रेट है। तो देखिए रिस्पिरेटरी रेट वो आइडियली 18 से 24 आरपीएम की होती है। अगर इससे जो रेंज है इस रेंज से अगर आउटसाइड होता है यानी 18 से कम या 24 से ज़्यादा होता है तो फिर उससे कोई प्रॉब्लम होगी, जैसे हो सकता है फ्लूइड ओवरलोड हो या हो सकता है उसे सेप्सिस हो। उसके अलावा इवैल्यूएशन में हम देखते हैं Vascular Access को देखते हैं। Vascular Access में साइन ऑफ इन्फेक्शन देख लेंगे, उसकी पेटेंसी को चेक कर लेंगे। यूनिवर्सल प्रिकॉशन में जैसे हैंड वॉश है, ग्लव्स पहनना है, गाउन है, मास्क है, ये।